हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि आप Coller Mic का कौन सा यूज कर सकते हैं। अगर आप एक यूट्यूब क्रिएटर हैं तो ये आपको जानना जरूरी होगा, क्योंकि मेनली जो होता है ना, मेरा जो आवाज़ होता है वो क्लियरली आवाज़ होता है। सबसे पहले तो मैं धीमा बोलता भी नहीं हूँ और थोड़ा लाउडली भी बोलता हूँ, और दूसरा नंबर कि इस माइक का भी कमाल है। तो आपको कौन सा मतलब Coller Mic का यूज करना है वही मैं आपको दिखाऊंगा। यही मैं Coller Mic के थ्रू मैं सभी वीडियो शूट करता हूं, ठीक है, ये वाला Coller Mic के थ्रू, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा Coller Mic है, इसकी आ, मतलब क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है और इसमें आप बोलेंगे, जैसे भी आप बोलेंगे तो इसका मतलब आ, आपको आवाज़ सही देगा, ठीक है। दूसरा नंबर की ये आपका नॉइजिंग नहीं आएगा, मतलब कि आसपास में जो भी चिल्लाहट की आवाज़ आ रही है, किसी भी तरह के अगर हम गूंजने का आवाज़ आ रहा है तो वो आपको इसमें कवर ले कर लेगा, मतलब कि केवल आप ही का आवाज़ आएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे लगा के आप बोल रहे हैं और उसके बाद दूसरी बार कोई लड़का आया यहाँ पे चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है तो उसी का आवाज़ आ जाएगा, लेकिन कुछ ना कुछ आ जाता है बाहर का भी आवाज़। अगर यहाँ पे सॉन्ग भी बजने लगेगा तो जाहिर सी बात है सॉन्ग का भी आवाज़ आएगा। लेकिन Coller Mic का मेनली जो यूज किया जाता है कि आपका नॉइजिंग से हटाए, मतलब आसपास के जो भी घनघनाहट होती है तो वो आपको खत्म कर देगा। इसीलिए हम लोग Coller Mic का यूज करते हैं। अगर आप भी एक यूट्यूबर हैं तो ये आपके लिए जानना जरूरी होगा ताकि आपका भी अच्छा से अच्छा आवाज़ निकल सके। तो ये हम Coller Mic का यूज करते हैं, यही Coller Mic का, ये आपका Coller Mic है, BOYA का Coller Mic है, ठीक है। BOYA कंपनी है, ये बहुत ही अच्छी कंपनी है। आप फ्लिपकार्ट या ऑनलाइन किसी भी ऐप पे जाकर मंगवाते हैं तो कई तरह का आपका Coller Mic देखने को मिलेगा, लेकिन सबसे अच्छा जो आपका होता है वो आपका BOYA का माइक होता है। ये ज़्यादा आपका भी नहीं होता है और मतलब ज़्यादा प्राइस का भी नहीं होता है और बहुत ही कम भी नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपका ठीक है एवरेज करीबन मैं इसे फ्लिपकार्ट से मंगाया था, आठ या नौ सौ कुछ ऐसे ही मंगाए थे, मतलब एक हज़ार के अंदर में ये BOYA का माइक आ गया था। और इसे केवल हम लोग आ, मतलब कि केवल मोबाइल ही में नहीं यूज़ कर सकते हैं, ये जो हम यूज कर सकते हैं वो अपने लैपटॉप में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, कैम सॉरी कैमरा में भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये ऑफ आ, कर दिया गया है, मतलब कि ये केवल अभी जो इस्तेमाल हम कर रहे हैं वो अभी मोबाइल कैमरा मतलब मोबाइल में यूज कर रहे हैं। और अगर हमें आ, कैमरा में यूज करना है तो ये वाला जो है इसे हम लोग ऊपर कर देना पड़ेगा, इसको ऊपर कर देना पड़ेगा, ठीक है। अगर इसे हम लोग ऊपर कर देंगे तो ये आवाज़ आना बंद हो जाएगा, ठीक है। और इसमें बैटरी भी बैटरी भी लगाने का मतलब ये है, लेकिन बैटरी हम लोग अभी नहीं इसमें लगाए हैं क्योंकि बैटरी लगाया जाता है तब जब आप कैमरा यूज कर रहे हैं तब। लेकिन यहाँ पे हम कैमरा यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम वीडियो जो शूट करते हैं वो अपने मोबाइल से ही वीडियो शूट करते हैं, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में आपको यही चीज़ बता रहा हूँ कि भाई आप अगर Coller Mic को ख़रीदना चाहते हैं तो BOYA की Coller Mic बहुत ही अच्छी होती है, इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और आपका आवाज़ भी बहुत ही अच्छा देगा, ठीक है। ये यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये आपका BOYA भी शो किया जा रहा है।
तो ये मेरे पास जो भी था, ऐसा लगा कि ये हमें बतलाना चाहिए आप सभी लोग के साथ। और इसके इससे होता है बहुत ही अच्छा आवाज़ भी निकलता है, क्वालिटी भी अच्छी हो, आसपास के नॉइजिंग भी ख़त्म हो जाता है। तो अब आपको जो भी अगर Coller Mic खरीदना चाहते हैं तो आप बोया ही के Coller Mic खरीदें, ठीक है। दूसरा मैं आपको बता दूं कि फ्लिपकार्ट पे जाएंगे तो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ के भी अंदर में आपको Coller Mic मिल जाएगा। तो क्या फ़ायदा रहेगा जब आपका अच्छा आवाज़ ही नहीं आ रहा है, जब वो काम ही नहीं कर रहा है या उस नॉइजिंग ही नहीं ख़त्म कर रहा है, एक सौ दो सौ पैसा बेफजूल में खर्च कर रहे हैं। इसीलिए थोड़ा पैसा लगाए वो अच्छा रहेगा। ये बोया का माइक है, ये अच्छी आवाज़ देती है, इसीलिए आप इसे यूज करें। इस टाइप से आप लगा सकते हैं कहीं पे भी। आप जितना यहाँ पे नज़दीक लगाएंगे उसके हिसाब से आपका आवाज़ आते जाएगा। I hope जो मैं आपके साथ जानकारियाँ शेयर किया बोया के Coller Mic से रिलेटेड, वो आपको अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। फिर हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद।